इन सब सवालों के बाद भगवान की अंतिम देशना चल रही है और दिपावली की मध्यरात्री आने वाली है और भगवान महावीर ने अंतिम देशना में पचपन अध्यन दुख विपाक के पचपन अध्यन सुक विपाक के ये अध्यन और चतिश अध्यन उत्राध्यन सुत्र के और जैसे शेतिश्वा अध्यन उत्राध्यन सुत्र का माता मरुदेवी वाला है जैसे सेतिश्वा अध्यन माता मरुदेवी वाला प्रारभ ही किया वेशे ही आधी रात मध्यरात्री हो गई वो अध्यन पूरा हो नहीं पाया क्योंकि भगवान कहीं रुके नहीं रुके नहीं दिये जा रहे हैं लेकिन समय आगया मध्यरात्री का आयुष्य करम नस्ट होने ही वाला है तुरंत उन्होंने मन बचनकाय के बादर योग को समेटा देखिए समेटा तुरंत शुक्षम मन बचनकाय के योगों को गुप्त किया ध्यानस्त हुए ध्यानस्त होते ही आयुष्य रिल्री जितना समय लगता है इतनी सेलिशी अवस्था में प्रवेश किया भगवान ने और इतने में ही उनका निर्वान हो गया बोलिये भगवान महावीर स्वामी की भगवान का बोलना बंद हो गया शाथ शाथ